तो गाईज जर बश्चपन की टाइम में आपने पंखा बहुत नचाया होगा और दिवाली की टाइम पर इस चकरी भी खोग नचाते होंगे और इन दोनों चीडियों में आज सच में बहुत यदा मजा भी आता है मगर यह सब बाते मैं आपसे क्यों कर रहा हूँ तो गाईज जर बाते इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आज की वीडियो का टॉपिक भी इस दोनों चीडियों से रिलेटेड होने वाला है आज की वीडियो का आइडिया कुछ हैसा है कि अगर हम इस दिवाली चक्री के ऊपर इस पंक्य को कुछ तरीके से लगा दें और उसके बाद इस दिवाली चक्री को जलाएं तो क्या होगा क्या यह दिवाली चक्री जब नाचेगी तो हमारा पंका भी नाचेगा तो उस टाइम पर क्या हमारा पंका इस दिवाली चक्री को हवा में लिफ्ट करा पाएगा या उड़ा पाएगा या फिर नहीं या फिर जमीन में नास्ता रह जाएगा तो guys ऐसा कुछ अभी हमें पता नहीं है, मैंने ऐसा कुछ पहले ट्राय भी नहीं किया है यह तो हमें तब पता चलेगे जब हम एक्सपेरिमेंट करेंगे और एक्सपेरिमेंट को तो मतलब ही ही है कि कोई नहीं चीज ट्राय करना और फिर देखना आकिस उसका रिल्ट क्या आता है तो हम भी इसूझ को ट्राय करने वाले हैं और फिर देखेंगे किया यह हमाई चकरि को हवर में उड़ा पाता है तो गैस अब इसको नचाएंगे और फिर देखेंगे क्या यह नाचिती है और हवा में उठ पाती है फिर नहीं तो चलिए नचाते हैं फिर इसको बसी नाच जाए जो इसका असली कान है आगी अगर एक बार हवा में नहीं उड़ी तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है और ईटे प्याद सब बेकार लो रह गया तब ये देखे यार तो गाई ज़र ये देखो हमाई द्वाजी चक्री का क्या हाल हो गया भाई और ये पंका भी एकदम तेड़ा हो गया गर्मी को जैसे सिकुड सा गया एकदम पतानी क्या हाल हो गया दोनों चीजों का हमने कहां सोचा था यार ये नाचे की बढ़ियां से और उसके बाद हवा में जाएगी ना भीया ये नाची तक नहीं यार एक दो बार जब मैं इसमें उंगली ऐसे मारी तब ये हलका सा दो तीन बार राउंड नाची और फिर ऐसे गिर गई और गिरने के बाद भाई ये रिखी इसको भी जला दिया और खुद तो एकदम खतमी होगी भाई तो यार क्या सोचा था किया हो गया लेकिन कोई प्राब्लम नहीं है आगे की वीडियो में ऐसे मज़ेदार यूनीक से आइडिया के साथ धमाकेदार अगली वीडियो कावी ज़्याद मज़ेदार होगी तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए कर क्योंकि दिवाली आरे दिवाली में आपके लिए बहुत साथ धमाकेदार वीडियो लाने वाले पठाकों से रिलेटेड और साइंस एक्सपेरिमेंस से रिलेटेड भी ब